ऑलराइट सो आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है Android Tech चैनल पर। और फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में हम यहाँ पर बात करने वाले हैं सैमसंग के गैलेक्सी A51 के बारे में। I know मैं काफ़ी ज़्यादा लेट हो गया बट स्टिल भाई लेट आए, दुरुस्त आए। एंड आज की इस वीडियो में हम जिसके बारे में बात करेंगे वो है सैमसंग का गैलेक्सी ए फिफ्टी का लेटेस्ट अपडेट। तो यहाँ पर जो सैमसंग का गैलेक्सी A51 है, सैमसंग ने इस स्मार्टफोन के लिए एक नया F O T update release करा है। एंड इस अपडेट के अंदर भाई क्या हमें देखने को मिलता है, सबसे पहले पिछले अपडेट के बारे में बात कर लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अक्टूबर 2021 का सिक्योरिटी पे लेवल हमें इस डिवाइस के अंदर देखने को मिलता था, जिसकी जो अपडेट फाइल थी वो अराउंड 381 एमबी के आसपास की हमें देखने को मिल जाती थी। इस अपडेट के अंदर भी काफ़ी सारे अच्छे अच्छे इंप्रूवमेंट्स किए गए थे। वीडियो का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, इस अपडेट के इंस्टॉलेशन की वीडियो आई बटन में भी ये वीडियो डाल दूंगा, तो वहाँ से भी आप इस वीडियो को चेकआउट कर सकते हो। बट अभी क्या करने वाले हैं, यहाँ पर जो इसका लेटेस्ट अपडेट आया है इसको हम अपने इस स्मार्टफोन के अंदर install करेंगे एंड देखेंगे कि हमें क्या कुछ देखने को मिलता है इस स्मार्टफोन के अंदर। 130 एमबी के आसपास की अपडेट फाइल। तो यहाँ पर इस स्मार्टफोन का जो अपडेट है November 2021 का सिक्योरिटी पैच लेवल हमें देखने को मिल जाता है इस अपडेट के अंदर, as you can see here. And यहाँ पर मैंने आपको बताया था कुछ वक्त पहले कि सैमसंग का जो गैलेक्सी A51 है ये मंथली सिक्योरिटी पैच की कैटेगरी में आ चुका है। तो मेरे को ऐसा लगता है कि मंथली सिक्योरिटी पैच की कैटेगरी में आया है, इसी वजह यहाँ पर इसको हर महीने जो है सिक्योरिटी पैचेस मिल रहे हैं। एंड मेरे ख्याल से ये अच्छी बात है। एंड देखते हैं कि नेक्स्ट मंथ यानी कि दिसंबर के महीने में भी जो आप मंथली सिक्योरिटी पैचेस है वो प्रोवाइड किया जाता है या नहीं कराया जाता है सैमसंग के गैलेक्सी A51 के लिए। ऑल्दो यहाँ पर कभी-कभी मंथली सिक्योरिटी पैच में भी एक आध मंथ्स के लिए मतलब जो सिक्योरिटी पैचेस है वो स्किप हो जाता है, ऐसा हुआ तो होता है, बहुत ज़्यादा होता है, पर स्टिल देखते हैं क्या होता है। एंड फिलहाल हम करते हैं इस स्मार्टफोन में ये अपडेट को install एंड देखेंगे कि हमें क्या कुछ इस अपडेट के अंदर देखने को मिल जाता है सैमसंग के गैलेक्सी A51 के अंदर। एंड स्टार्ट करते हैं हम इस वीडियो को।
I don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall. My love.
ऑलराइट, तो फाइनली यहाँ पर हमारा जो डिवाइस है वो अपडेट हो चुका है एंड इसको करते हैं हम अनलॉक जल्दी से। And there we go, update install होने के बाद में फर्स्ट अनलॉक है ये। एंड डिवाइस काफ़ी हीट हुआ है, मतलब भाई लिटरली काफ़ी ज़्यादा हीट हुआ है मेरे ख्याल से, ऑलमोस्ट 10-12 मिनट लगे थे इसे install होने में। एंड भाई ऊपर की तरफ से हीट होता है बिकॉज सैमसंग का जो मदरबोर्ड होता है वो ऊपर की तरफ रहता है मोस्टली। अब पहले जो था इस तरीके से आता था तो साइड से हीट होता था, बट अब ये जो पार्ट है वो बहुत ज़्यादा हीट होता है। और वैसे मैंने कवर लगाया हुआ था, पंखा तक नहीं चल रहा है यहाँ पर, बिल्कुल नॉर्मल रूम है, तो नॉर्मल रूम का टेम्परेचर भी मेरे ख्याल से होगा 30-32 के करीब, और मेरे को एग्जैक्टली पता नहीं हो सकता ज़्यादा हो। तो यहाँ पर डिवाइस थोड़ा सा मतलब फील हो रहा है कि अटक अटक के चल रहा है, देखोगे आप, क्योंकि अभी जो प्रोसेस है वो चल रहा है बैकग्राउंड में, तो प्रोसेसिंग अभी हो रही है, तो हो सकता है इस वजह यहाँ पर थोड़ा सा मतलब लेगी फील हो रहा हो। बाकी यहाँ पर अगर हम अपडेट के बारे में बात कर रहे हैं कि अपडेट के अंदर हमें क्या कुछ देखने को मिल रहा था, सबसे पहले यहाँ पर जो हम सिक्योरिटी पैच लेवल चेकआउट कर लेते हैं। तो यहाँ पर वन you आई 3.1 ही है, 3.1.1 नहीं आया है। पॉइंट टू बी नोटेड, यहाँ पर वन यू आई 3.1.1 बिल्कुल भी सैमसंग ने इंक्लूड नहीं करा, यहाँ पर 3.1 ही हमें देखने को मिल जाता है। ऑल्दो यहाँ पर हमें नवंबर 2021 का सिक्योरिटी पैच लेवल देखने को मिल जाता है जो कि लेटेस्ट है। आ, और यहाँ पर मेरे ख्याल से नवंबर के सिक्योरिटी पैच सैमसंग का पहला ही स्मार्टफोन है जिसके लिए सैमसंग ने रिलीज़ करा है आउट ऑफ इंडिया, मतलब आउट ऑफ इंडिया सैमसंग ने 30 अक्टूबर के दिन ही सैमसंग ने अपडेट को रोल आउट कर दिया था। एंड यहाँ पर बात की जाए इस अपडेट के बारे में तो कि क्या इंप्रूवमेंट्स है, तो एज सच कोई इन्फॉर्मेशन नहीं मिली है, बट यहाँ पर बताया जा रहा है कि एक नया फीचर इंक्लूड किया गया है। अब उस फीचर को किस तरीके से एक्टिवेट करना है, किस तरीके से वो चलता है, एग्जैक्टली मेरे को याद नहीं है, मेरे को अभी ज़्यादा नॉलेज नहीं है उस फीचर के बारे में। बट यहाँ पर रैम प्लस नाम करके एक फीचर है जो कि मेरे ख्याल से हो सकता है कि यहाँ पर इंक्लूड किया गया हो। Extend excluded apps, okay, zero point nine G B, मतलब भाई बूट ऑन ही करा है और देखोगे आप सेटिंग्स के अलावा कुछ भी नहीं है। अभी डिवाइस मैनेजर फर्स्ट टाइम मैंने ओपन करा है और ये वन जी बी ले रहा है रैम में, मतलब भाई क्या है ये चीज़। एट जी बी रैम का वेरिएंट है ये वाला। एंड यहाँ पर फोर पॉइंट थ्री जी बी अब खाली हुई है, इतना खाली करने के बाद में यानी कि थ्री पॉइंट टू जी बी भरी हुई है out of eight G B. And still देखोगे मतलब भाई no app apps not use recently. And यहाँ पर आठ सौ नौ सौ एम बी जा रही है, मतलब भाई क्या ही कहें, आठ जी बी रैम वेरिएंट लेने के बाद में ये हाल है, तो आप समझ सकते हो। बाकी आठ जी बी का फ़ायदा यह है कि अभी काफ़ी खाली है, अभी मैं मल्टीटास्किंग काफ़ी कर सकता हूँ। बट स्टिल भाई यहाँ पर जो रैम ओके वन जी बी पे पहुँच गया भाई ये तो, मतलब one point two G B पहुँच गया। अभी जब मैंने बैक जा रहा था तो वन पॉइंट टू जी बी दिखा रहा था। खैर यहाँ पर रैम प्लस फीचर को किस तरीके से यूज़ करते हैं मेरे को ज़्यादा नॉलेज नहीं है, बट अगर आपको पता हो तो मेरे को बताना। ऑटो ऑटोमेशन, ये क्या चीज़ है, ये कुछ नया है। Auto scan for malware, I think ये भी नया फंक्शन सैमसंग ने ऐड करा है। And adaptive power saving and auto restart at the set time, auto optimize daily, ये अपने आप ही आपकी जो uh, मेरे ख्याल से रैम है उसको क्लियर करेगा तीन बजे के करीब। अभी तीन बजने वाले तो हो सकता है अभी क्लियर कर दे। ऑलराइट, तो यहाँ पर भाई काफ़ी सारी चीज़ें हैं ऐसी जो कि मतलब भाई हमें देखने को मिल जाती है सैमसंग के गैलेक्सी A51 के अंदर। एंड इंप्रूवमेंट्स के बारे में बात की जाए, कुछ अदर इंप्रूवमेंट्स के बारे में जो कि मतलब सैमसंग करता है, ये बग्स को नॉर्मली मतलब मेंशन करता है क्या फिक्स किया गया है। ऑल्दो इस बार यहाँ पर बताया गया है कि बैटरी में भी कुछ इंप्रूवमेंट है, तो एग्जैक्टली मेरे को नहीं पता है कि क्या इंप्रूवमेंट है, बट अपने पर्सनल यूज़ के बारे में बताऊँ तो भाई मुझे काफ़ी अच्छा बैकअप मिल जाता है। ऑल्दो यहाँ पर जो लास्ट अपडेट आया था उसके बाद में थोड़ा सा कहीं ना कहीं बैटरी बैकअप कम हुआ था, बट हो सकता है अब वो चीज़ यहाँ पर फिक्स कर दी हो और अब यहाँ पर जो है हमें काफ़ी अच्छा बैटरी बैकअप देखने को मिल जाए। आ, बाकी आप यहाँ पर देख सकते हो चार्जिंग मतलब बहुत ज़्यादा हैवी यूज़ है, उसके बावजूद ये जो स्मार्टफोन है काफ़ी अच्छा बैटरी बैकअप निकाल देता है। मैं यहाँ पर अगर आपको एक बैटरी से इसकी बैटरी हेल्थ चेक कराऊँ तो आपको आइडिया होगा कि कितनी बैटरी हेल्थ मुझे यहाँ पर इस स्मार्टफोन का तो देखने को मिल जाती है। तो अगर बैटरी हेल्थ के बारे में बात की जाए तो यहाँ पर हमें 92% देखने को मिल जाती है। जब मैंने इस स्मार्टफोन को ख़रीदा था तो उस टाइम पर 94 थी और बैटरी का बहुत ही ज़्यादा हैवी यूज़ हुआ है। यहाँ पर आप देख सकते हो ये मतलब बार बार इंस्टॉल ऑन इंस्टॉल होती रहती है। एंड उसके बावजूद यहाँ पर जुलाई जुलाई के महीने से सितंबर के महीने तक और मैंने को इसको ऑलमोस्ट टू इयर्स कंप्लीट हो जाएंगे, मतलब लॉन्च होते मैंने इस स्मार्टफोन को ख़रीद लिया था जब से मैं इसको यूज़ कर रहा हूँ। और इस महीने, इस साल के जुलाई के जुलाई से लेकर के अब तक का डाटा यहाँ पर इसमें स्टोर है। एंड मैं यहाँ पर अगर आपको दिखाऊँ तो छः सौ बासठ बार ये चार्ज हुआ है। एंड परसेंटेज की अगर बात की जाए like one two three hundred percent जैसे चार्ज होता है तो सत्ताईस हज़ार तीन सौ नब्बे परसेंट यहाँ पर ये चार्ज हुआ है। एंड एम एच ए की बात की जाए तो यहाँ पर दस लाख के करीब एम एच ए चार्ज हुए हैं इस स्मार्टफोन के अंदर, मतलब रिचार्ज बार बार जैसे होते हैं। एंड चार्जिंग काफ़ी सही है, मतलब बहुत अच्छी नहीं कहूँगा मैं, बहुत बुरी भी नहीं कहूँगा मैं, बट डिसेंट है। बट यहाँ पर जो स्क्रीन टाइम है यहाँ पर आप देख सकते हो पचास परसेंट भी ऑलमोस्ट नहीं हुई है, एक परसेंट कम है पचास परसेंट में। और यहाँ पर जो स्क्रीन ऑन टाइम है ऑलमोस्ट फोर आवर का है, मतलब आठ घंटे का स्क्रीन ऑन टाइम मुझे इस स्मार्टफोन से मिल जाएगा अगर मैं इसको यूज़ करूँ तो। एंड चौदह घंटे यहाँ पर मतलब ऑलमोस्ट चौदह घंटे ही कहेंगे, चौदह घंटे दस मिनट के करीब यहाँ पर स्मार्टफोन जो है मतलब ऑन रहा है, मतलब स्टैंड बाय रहा है। उसके बाद में यहाँ पर पाँच घंटे का, चा, चार घंटे का ऑलमोस्ट चार घंटे का हमें जो स्क्रीन ऑन टाइम मिला है पचास परसेंट की बैटरी है परसेंटेज से। तो यहाँ पर भाई बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग और एकदम ग्रेट बैटरी बैकअप हमें इस स्मार्टफोन से देखने को मिल जाता है। एंड अब देखते हैं अब और भी ज़्यादा इंप्रूव होगा, बिकॉज पहले जो था इससे भी बेटर हमें मुझे मिल रहा था इस स्मार्टफोन से। तो बैटरी के मामले में भाई मैं a51 को बेस्ट मानता हूँ। इसके अलावा मुझे कोई और सा स्मार्टफोन नहीं है जिसमें मुझे ट्रस्ट हो कि भाई वो पूरा दिन चल जाएगा। ये स्मार्टफोन मेरे को बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त लगता है। चार हज़ार एम एच की बैटरी है एंड स्टिल यहाँ पर ए फिफ्टी टू की फोर्टी फाइव हंड्रेड एम एच की बैटरी है, उसको काफ़ी अच्छे से कॉम्पिटिशन प्रोवाइड देता है ये। ऑल्दो इसके अंदर एक्सिनोस का प्रोसेसर है जो कि बहुत ही दिलदार और घटिया प्रोसेसर है, हीट करता है, बट इतनी जल्दी नहीं करता, बट हीट करता है। प्रोसेसिंग स्पीड बहुत ही घटिया है, इतना ज़्यादा अच्छा नहीं है, बट स्टिल ए फिफ्टी के कंपेरिजन में बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग है, मतलब लिटरली अमेजिंग है बैटरी के मामले में, और प्रोसेसिंग भी थोड़ी बहुत ठीक ही है। और यही था आज की इस वीडियो में। होपफुली आपको ये वीडियो पसंद आएगी। वीडियो अच्छी लगती है लाइक कर देना, शेयर कर देना, चैनल पर हो तो भाई आपको पता है क्या करना है, subscribe and turn on the notification bell. और मैं मिलता हूँ आपसे किसी ऐसे अगले इंटरेस्टिंग वीडियो में। See you in my next video, signing out.